Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करेंगे एसएसओ आपका रिजल्ट आ गया है ESIC employee state insurance corporation. यहाँ पे लिस्ट डाल दी गई है क्वालिफाइड कैंडिडेट की और ये नोटिस डाला हुआ है रिजल्ट ऑफ फेज़ वन जो आपका प्रीलिम्स एग्जाम हुआ था पोस्ट ऑफ एसएसओ के लिए आपका 11 जून 2022 को यहाँ पर 1112 कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया है फेज़ टू के लिए, टायर टू के लिए। और मेन एग्ज़ाम जो होगा वो आप, आपका डिपेंड करता है आपका फेज़ वन में परफॉर्मेंस कैसा रहा। और ये जो है ये आपका 23 जुलाई को कंडक्ट कराया जा रहा है सेकंड पेपर, ठीक है। Minimum qualifying marks for the post of SSO is an under, जैसे एसटी के लिए क्राइटेरिया रखा था इन्होंने, ओबीसी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए, जनरल के लिए, पीडब्ल्यूडी के लिए, एक्स सर्विसमैन के लिए। तो ये यहाँ पे देखो, यहाँ पर आपके थ्री सब्जेक्ट इंग्लिश, रीजनिंग और क्वांट, यहाँ से कितने लेके आने थे आपको और कितने वाला यहाँ पे पास माना गया है वो चीज़ यहाँ पे दिखाई गई है। उसके बाद यहाँ पे नीचे देखो category wise cut off marks short list किए गए हैं। अगर कट ऑफ की मैं बात करूँ, कट ऑफ देखो यहाँ पर 100 में से कट ऑफ जर्नल की गई है छिहत्तर पॉइंट पच्चीस पे, एससी भी कम नहीं है अड़सठ पॉइंट पाँच, एस टी बैसठ पॉइंट पचहत्तर और ओबीसी बहत्तर पॉइंट पच्चीस और सेम ईडब्ल्यूएस रहा। पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में अगर मैं बात करूं, बी कैटेगरी में अड़तालीस पॉइंट पचहत्तर, सी में sixty point seven five and D and E में छियालीस पॉइंट पचहत्तर, एक्स सर्विसमैन की सत्तावन पॉइंट पाँच, ठीक है। उसके बाद मैं आपको लिस्ट दिखाती हूँ। यहाँ पे ये जो लिस्ट मिलेगी आपको, ये देखो आपको पता है कि कितने वाला पास है क्योंकि उन्होंने क्राइटेरिया पहले ही रखा हुआ था। अब यहाँ पे देखो roll number, registration number, name of the candidate, आपके थर्टी में से इंग्लिश में कितने आए, आपके रीजनिंग में कितने आए, आपके मैथ में कितने आए और आपका टोटल स्कोर कितना रहा है सेवनटीन पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे आपको सभी का मिलेगा कि किसके कितने आए हैं। तो इसमें बिल्कुल बारह सौ दो पेज का पीडीएफ है गाइस, ऐसे चेक नहीं करना है आपको, सीधा अपना रोल नंबर डालना है यहाँ पे सर्च बार में। मैं डाल के दिखा देती हूँ how can you check. तो यहाँ पर double one double one double zero triple zero one एक बार निकाल लेते हैं, double one double one double zero triple zero one. देखो आप अपना रोल नंबर डालिएगा और अपने मार्क्स चेक कर लीजिएगा। ये बहुत अच्छी बात है कि आपको आपका अलग अलग स्कोर पता चलेगा, मैथ में कितने आए, रीजनिंग में कितने आए, इंग्लिश में कितने आए, टोटल ओवर ओवरऑल स्कोर कितना रहा। अब ये जो लिस्ट है ना, ये तो उन सब लोगों की है जिन लोगों ने सीटिंग की थी एग्ज़ाम में, पास हुए या नहीं हुए, सेलेक्टेड हुए टायर टू के लिए या नहीं हुए। अब सेलेक्टेड लिस्ट देखो, ये है आपकी सेलेक्टेड लिस्ट। इसमें सभी रोल नंबर नहीं मिलेंगे, इसमें सिर्फ वही रोल नंबर मिलेंगे जिनका फेज़ वन क्वालिफाई हुआ है। Recruitment of the social security officer SSO 2022, date of exam 11 June 2022, prelims exam list है, roll number of short listed candidate for the main examination. Jin candidate को मेन एग्जामिनेशन के लिए शॉर्ट लिस्टेड किया गया है ये सिर्फ उनकी है। तो अच्छा होगा पहले वहाँ पे देख ले, फिर यहाँ पे देख ले। ऑब्वियसली अगर वहाँ पे आपका क्वालिफाइड है तो, और यहाँ पे देखना है तो सेम चीज़ रहेगी, सेम सर्च बार में आपको यहाँ से अपना रोल नंबर उठा के डाल देना है। पूरे पीडीएफ में किसी भी पेज पे आपका रोल नंबर अगर क्वालिफाइड कैंडिडेट में है तो obviously you are in and you are selected for the main examination tier 2। So guys, this video is regarding about the prelims result of the SSO in ESIC. I hope so this video will be helpful to you. If you like this video, please like it and share it to others, and please subscribe the channel. Thank you.